Hello everyone, welcome to Krishna Coaching Centre and this video is about जो कि इफ़ेक्ट रहा है ट्वेल्थ के रिजल्ट्स का DU के एडमिशन के ऊपर। तो ट्वेल्थ के जो रिजल्ट्स हैं DU Admission पे उसका क्या असर रहा है, हम थोड़ा सा जानने का कोशिश करते हैं। सो, ट्वेल्थ का जो इस बार CBSE का रिजल्ट रहा है वो कंपैरेटिवली हायर रहा है as compare to other years. ज़्यादा नंबर दिए हैं CBSE ने इस बार बच्चों को, या हो सकता है बच्चों ने ही बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। इनफैक्ट जो टॉपर्स हैं उनके फुल marks हैं, यानी कि हंड्रेड परसेंट marks हैं, that is almost beyond imagination. So highest marks होने की वजह से, हायर marks होने की वजह से जो DU के अंदर एडमिशन्स हो रहे हैं या एडमिशन्स के लिए जो आवेदन भरे गए हैं, जो भी एप्लीकेंट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं। राइट now अभी लगभग दो लाख साठ हज़ार आवेदन हो चुके हैं, two lakh sixty thousand, and this is for seventy thousand seats. And last date है अठारह जुलाई, तो मान के चल रहे हैं कि थ्री लाख प्लस जो होंगे वो एप्लीकेशंस पहुंच जाएंगे, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो लास्ट डेट पर अप्लाई करते हैं। सो, इन सब चीज़ों को देखते हुए अब ऑब्वियसली बात है जो तीन लाख बच्चे अप्लाई कर रहे हैं इन्होंने कहीं ना कहीं सोचा ही होगा कि सिलेक्शन हो जाएगा, कोई भी ये समझ के तो नहीं करता कि सिलेक्शन नहीं होगा। सो, इतने आवेदन हैं तो ऑब्वियसली बात है जो कट ऑफ है इस बार वो थोड़ा सा राइज होने के चांसेस हैं, कट ऑफ हाई होने के मेजर चांसेस हैं, क्योंकि कट ऑफ किस चीज़ पे डिसाइड होगी, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। मेन फैक्टर्स की अगर मैं बात करूं तो एप्लीकेशंस कितनी आई हैं, उस पर्टिकुलर कोर्स में कितनी एप्लीकेशन आई है, प्लस आपकी कैटेगरी क्या है, आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, general, S C, S T, O B C, क्योंकि कंपैरेटिवली जो एस सी या एस टी की कट ऑफ होती है वो थोड़ी लो जाती है, O B S, O B C की भी थोड़ी सी लो जाती है जनरल की, ओ बी सी और जनरल में बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, बट हाँ ये लो जाती है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रख के जो कट ऑफ है वो फ्रेम करी जाती है, तब जाके वो सेवेंटी थाउजेंड जो सीट्स हैं वो फिल होती हैं। सो ओवरऑल जो कंक्लूजन है वो ये कह रहा है कि इस बार कट ऑफ जो होगी वो राइज होगी, बट जो cutoffs होती हैं वो ऑलमोस्ट जो आप समझो सिक्स मेरिट्स आएंगी। अब हो सकता है first merit, second merit, third merit, fourth merit तक में भी ना हो, पर आपका फिफ्थ सिक्स मेरिट में हो जाए, क्योंकि ये जो सब बच्चों ने अप्लाई किया है ज़रूरी नहीं है कि सबके सब यहीं पर पढ़ें। कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो अप्लाई सब जगह कर देते हैं पर सिलेक्शन होने के बाद वो मेजरली कोई और चीज़ें चूज़ कर देते हैं। सो ये जो सीट्स हैं ये सीट्स वैकेंट रह जाती हैं और आपके यहाँ पे सिलेक्ट होने के चांसेस जो हो जाते हैं वो बढ़ जाते हैं। सो DU से रिलेटेड या कोई भी एजुकेशन इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड अपडेट्स जानने के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और इसको शेयर कर सकते हैं लोगों के साथ जिसको इसकी ज़रूरत है। So thank you so much, meet you all in my next video.